हेलो दोस्तों, मैं करुणा स्वागत कर रही हूँ आपका शिक्षा प्रवाह में। तो दोस्तों, आप सभी लोग CUET fine arts से एग्ज़ाम देने वाले हैं और आप लोगों की डिमांड पर मैं ये एमसीक्यू क्वेश्चंस की सीरीज़ यहाँ पर लेकर के आई हूँ। यहाँ पर आपको मिलेगी इस वीडियो में आपकी राजस्थानी शैली पर एमसीक्यू क्वेश्चंस आंसर्स के साथ। तो दोस्तों बने रहें मेरी इस वीडियो में। शुरू करते हैं हमारा पहला प्रश्न, भित्ति चित्रों के लिए कहाँ की चित्रशाला प्रसिद्ध है? चार ऑप्शन बेटा यहाँ पर आपको दिए गए हैं। तो भित्ति चित्रों के लिए बूंदी की जो चित्रशाला है वो बाकी तीन ऑप्शन से ज़्यादा फेमस है। इसके अलावा सेकंड क्वेश्चन है, मेवाड़ स्कूल से संबंधित शैली कौन सी है? देवगढ़, नाथद्वारा, उदयपुर या उपयुक्त सभी? तो बेटा इसका आंसर होगा ऑप्शन द, उपयुक्त सभी। आपने मेवाड़ स्कूल की तीनों शैलियों को थ्योरी वाले चैप्टर में पढ़ा होगा। थ्योरी में जो मैंने एक्सप्लेन किया है राजस्थानी शैली को, इस वीडियो में आप इसका आंसर देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, नीड़ का चितेरा किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, सौभागमल गहलोत को। क्वेश्चन नंबर चार है बेटा, शेखावटी क्षेत्र के भित्ति चित्रण में किस रंग की प्रधानता है? इसका आंसर होगा बेटा ऑप्शन द, उपयुक्त सभी। भित्ति चित्रण की प्रमुख विधि या विधियां कौन सी हैं? तीन विधियां इन्होंने दे रखी हैं, फ्रेस्को बिनो, फ्रेस्को सीको, साधारण भित्ति चित्र या उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे पूछा गया है, ताजी पलस्तर की हुई नम भित्ति पर किया गया चित्रण क्या कहलाता है? देखो बेटा, मैं आपको अगर इस चीज़ को बताऊं तो फ्रेस्को बुनो, ठीक है, यानी कि गीली या फिर ताजी जो दीवार पर प्लास्टर किया गया है, जैसे कि आज के टाइम पे हम लोग अपना ईंट से घर बनाने के बाद उसको रेत सीमेंट से प्लास्टर कर देते हैं, तब पहले वो चूना से प्लास्टर किया जाता था और काफ़ी सारी सामग्री उसके अंदर डाली जाती थी। तो जब वो थोड़ा थोड़ा सा गीला रहता था, आधा गीला आधा सूखा रहता था, उसको बोलते हैं ताज़ा प्लास्टर, और वो विधि कहलाती है फ्रेस्को बूनो की। और फ्रेस्को शिको होती है बेटा, जो वो प्लास्टर जब सूख जाता है तो उसके ऊपर चित्र बनाना हो गया फ्रेस्को सीको। और साधारण भित्ति चित्र तो है ही नॉर्मल भित्ति चित्रण, ठीक है। तो ये कह रहा है कि ताजी पलस्तर हुई नम भित्ति पर किया गया चित्रण क्या कहलाता है? तो इसका आंसर होगा बेटा आपका ऑप्शन ए, फ्रेस्को बूनो। ओके बेटा, थोड़ा डिस्टर्ब हो गए हम। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, भैंसों के चित्रकार के रूप में किस चित्रकार को ख्याति मिली हुई है? तो परमानंद गोयल, देवकी नंदन शर्मा, रामगोपाल विजयवर्गीय और निहाल चंद। तो इसका आंसर होगा परमानंद गोयल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपका, भारतीय पारंपरिक कला के युग पुरुष व ब्लू पॉटरी के पर्याय के रूप में विश्वविख्यात चित्रकार कौन है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो बेटा क्वेश्चन नंबर सेवन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब वो चित्रकार जिन्होंने भैंसों के चित्र अत्यधिक मात्रा में बनाए हैं। और इसी तरह से यहाँ पर बात हो रही है जिन्होंने ब्लू पॉटरी, पॉटरी होता है बर्तन, बर्तन को बोलते हैं, और बर्तन ऐसे बनाए हैं जिसमें ब्लू रंग की अधिकता है, ठीक है। और वो कौन है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए कृपाल सिंह शेखावत। ये जयपुर के कलाकार थे और ब्लू पोट्री भी जयपुर की बहुत ही ज़्यादा फेमस है। इसी के साथ कृपाल सिंह शेखावत को युग पुरुष के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है बेटा यहाँ पर, असंगत युग्म को छांटिए। क्या दिया हुआ है यहाँ पर आपको? हीरानंद सुपासनाचर्यम, साहबदीन रागमाला, मनोहर व शाहबदीन आर्ष रामायण, या इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों को पता है इनमें से कोई नहीं इसका आंसर है, क्योंकि सुपासनाचर्यम हीरानंद का रिलेशन है सुपासनाचर्यम से, उन्होंने इसको चित्रित किया है। मनोहर और शहाबुद्दीन ने आर्ष रामायण पर कार्य किया है और रागमाला पर साहबदीन ने। क्वेश्चन नंबर दस है, असंगत युग्म को छांटिए। बिल्कुल इसी तरह से जैसे बिहारी सतसी जगन्नाथ के श्रावक प्रतिक्रमण, चूर्णी कमलनाथ और धनसार कल्पसूत्र, तो इसका भी जाएगा ऑप्शन ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। अब बेटा क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपको दिख रहा है, हाड़ौती स्कूल से संबंधित शैली कौन सी है? इसका आंसर है सा एक और दो दोनों, यानी कि कोटा बूंदी शैली, कोटा बूंदी और ढूंढार, सॉरी कोटा बूंदी और झालावाड़, ये तीनों जो शैलियां हैं उनका संबंध हाड़ौती स्कूल से है और झालावाड़ में बहुत ज़्यादा भित्ति चित्रण हुआ है। प्रश्न नंबर बारह, कुमार स्वामी ने राजपुत्र चित्रकला शैली का वैज्ञानिक विभाजन किस पुस्तक में किया है? तो राजपूत पेंटिंग्स पुस्तक में उन्होंने किया है। अब तेरह क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मारवाड़ स्कूल से संबंधित शैली कौन सी है? तो उपयुक्त सभी, जोधपुर, बीकानेर और जैसलमेर तीनों शैलियों का संबंध मारवाड़ स्कूल से है। चौथा है, ललित कला अकादमी जयपुर में स्थित है, अकादमी का स्थापना वर्ष क्या है? तो 1957 ललित कला अकादमी जयपुर का स्थापना वर्ष है। किसका शासनकाल मेवाड़ शैली का स्वर्णकाल माना जाता था? मुझे यकीन है आप सभी को इसका आंसर आता होगा, तो इसका आंसर है option C Maharana Jagat Singh. Question number सोलह, चितेरो री अवेरी, ये भी बहुत ही ज़्यादा फेमस क्वेश्चन है कि तस्वीरां रो कारखानों, ये राजस्थानी भाषा में है, यानी कि चित्रशाला या चित्र बनाने का कारखाना नामक कला विद्यालय कहाँ पर है, के संस्थापक कौन थे? तो मेवाड़ शैली में महाराणा जगत सिंह इसके संस्थापक थे। मेवाड़ शैली का सबसे प्राचीन चित्र श्रावण प्रतिकर्म चूर्णी का चित्रांकन रावल तेज सिंह के शासनकाल में किया। अभी इससे ऊपर भी आया था ना ये क्वेश्चन, तो इसका आंसर हो जाएगा कमलचंद।
क्वेश्चन नंबर अठारह, पिछवाई चित्रांकन किस चित्रकला शैली की विशेषता है? इसका आंसर आप सभी को आना चाहिए जहां तक है, तो ऑप्शन सी नाथ द्वारा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भारत की मोनालिसा कहा जाने वाला चित्र बनी ठनी किस चित्र शैली से है? बिना किसी को कहीं पर भी सोचे सीधा इसका आंसर दोगे आप, option B Kishangarh. Question number twenty, निम्न में से कौन सी शैली बाहरी शैलियों में सबसे कम प्रभावित हुई? तो इसका आंसर भी आप लोगों को जरूर पता होगा, जैसलमेर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मूमल किस चित्रकला शैली का प्रमुख चित्रकार है? तो जैसलमेर का। आदम का चित्र किस चित्रकला शैली की मुख्य विशेषता है? तो जयपुर में सबसे ज़्यादा बड़े चित्र बने हैं, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस आपसे पूछा गया है, जमुनादास, छोटे लाल, बक्साराम व नंदलाल चित्रकला की किस शैली से संबंधित थे? तो अलवर शैली से संबंध था इनका, ये सभी अलवर शैली के चित्रकार हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, राजस्थानी चित्र शैली विशुद्ध रूप से भारतीय है, ऐसा किसने कहा था? विशुद्ध रूप से भारतीय मतलब पूरी तरह से भारतीय है, इसमें किसी भी तरह की मिलावट नहीं है, तो ऐसा कहा था लॉरेंस विलियम ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, बीकानेर के मथेरण समुदाय के संबंध में दिए गए निम्न तथ्यों पर विचार कीजिए। फिर आपको उसमें से बताना है कि कौन सा कथन सही है और कौन सा कथन सही नहीं है। तो सबसे पहला है, बीकानेर चित्रशैली के विकास में इनका प्रचुर योगदान है। दूसरा, महाराणा अनूप सिंह के काल में मथेरण समुदाय को संरक्षण मिला। तीसरा, मथेरण विशेषकरण शासकों के व्यक्तिगत चित्र उकेरने के लिए किए जाते हैं। मथेरण जो अपने आप को महात्मा भी कहते हैं, एक जैन समुदाय है। तो इसका कौन सा आंसर सही है? चारों बातें सही हैं। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले बेटा मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूँगी कि CUET का एग्ज़ाम जब आप लोग देने जाओगे तो उधर नेगेटिव मार्किंग भी है। जैसे कि आपके अगर 50 क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं तो आप उसमें से समझिए 40 क्वेश्चन करके आते हैं और 10 क्वेश्चन आप छोड़ देते हैं, और 40 में से आपके 30 क्वेश्चन सही होते हैं और 10 क्वेश्चन गलत होते हैं। तो एक क्वेश्चन गलत होने पर आपका एक सही क्वेश्चन भी कट कर दिया जाएगा। तो इस तरह से अगर आप 40 क्वेश्चन करके आए, उसमें से 10 गलत करके आए तो आपके 30 में से 10 नंबर कट जाएंगे, यानी कि 20 नंबर रह जाएंगे। इसलिए जिस क्वेश्चन का आंसर आपको बिल्कुल पक्का श्योरिटी से पता हो उसी को क्लिक कीजिएगा। ज़्यादा क्वेश्चंस के आंसर मत दीजिएगा। जिस क्वेश्चन का आंसर में आपको संशय है उसका आंसर मत दीजिएगा, क्योंकि मार्क्स कट सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर छब्बीस है बेटा आपका, पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र उद्धत किए गए हैं राजपूतों के जीवन पर, नारी सौंदर्य पर, रामायण पर, भगवान कृष्ण के जीवन पर। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन दा, भगवान कृष्ण के जीवन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, जयपुर राज्य के कारखानों का नाम जहां कलाकार चित्र और लघु चित्र बनते थे, तो वो है सूरत खाना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्रकार, बिना सोचे समझे नागरीदास आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे, लेकिन क्योंकि यहाँ पर सूरज ध्वज निहालचंद का नाम नहीं है, अगर सूरज ध्वज निहालचंद का नाम होता तो आप उसको क्लिक करते, क्योंकि नागरीदास एक तरह से वहाँ के शासक भी थे, है ना। राजा सावंत सिंह का ही दूसरा नाम नागरीदास था, जिस नाम से उन्होंने बहुत सारे ग्रंथ लिखे हैं, ग्रंथों की रचना की है, और उनके इन पिछहत्तर ग्रंथों के समूह को नागर समुच्चय के नाम से जाना जाता है। तो एक तरह से नागरीदास जो थे वो कलाकार के साथ ही साथ राजा सावंत सिंह भी थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है बेटा, पक्षियों को महत्व देने वाली शैली, तो बूंदी शैली जिसके अंदर बहुत अधिक पक्षियों का चित्रांकन किया गया है। क्वेश्चन नंबर तीस, ढोला मारू कहाँ पर बना है? तो जोधपुर। देखिए मेवाड़ में भी ढोला मारू पर चित्रांकन हुआ है, लेकिन जो फेमस चित्र है वो जोधपुर का है। अब देख लेते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी वन, भित्ति चित्रण की दृष्टि से कहाँ की हवेलियाँ प्रसिद्ध हैं? तो कहाँ की हवेलियाँ प्रसिद्ध हैं? शेखावटी की। सबसे ज़्यादा अच्छा भित्ति चित्रण अगर कहीं पर हुआ है तो वो शेखावटी में हुआ है। ठीक है बेटा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, वैसरी किस शैली का प्रमुख आभूषण है? अजमेर का, देवगढ़ का, अलवर का या किशनगढ़ का? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ड, ऑप्शन डी दा किशनगढ़। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में बेटा आपसे पूछा गया है, डॉक्टर श्रीधर अंधारे को किस शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय दिया जाता है? तो इसका आंसर होगा देवगढ़। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, मथेरण व उस्ता कलाकारों ने किस शैली को पोषित किया था? इसका आंसर होगा दोस्तों option B Bikaner. Question number thirty five, Bikaner शैली का प्रारंभिक चित्र भागवत पुराण किस शासक के समय चित्रित हुआ था? तो इसका आंसर होगा महाराजा राय सिंह। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, किस चित्र शैलियों में नारियों को भी शिकार करते हुए दिखाया गया है? बहुत सिंपल आंसर है option B Kota. Question number thirty seven, Rajasthan में भित्ति चित्रों को चिरकाल तक जीवित रखने के लिए एक आलेखन विधि पद्धति है जिसको कहा जाता है आरायस। ये एक भित्ति चित्रण की पद्धति है जिससे कि उन चित्रों को सुरक्षित रखा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है बेटा, मारवाड़ शैली में निर्मित रागमाला चित्रावली 1623 ईस्वी में चित्रांकन किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा बेटा वीर जी। क्वेश्चन नंबर 39, चावंड शैली के प्रसिद्ध चितेरे नसीरुद्दीन ने रागमाला का चित्रण किस शासक के संरक्षण में किया था? अमर सिंह प्रथम। क्वेश्चन नंबर 40, निम्न में से वह चित्रकला शैली जिसमें हिंदू पौराणिक चित्र बने तथा कलाकार अपने चित्रों पर तिथि व नाम लिखता था, तो वो आंसर होगा ऑप्शन बी बीकानेर, क्योंकि बीकानेर शैली पर मुगल कला का प्रभाव था और मुगल कला में जो चित्रकार थे वो अपना नाम अपने चित्रों पर लिखते थे, तो वही असर बीकानेर की कला में भी हमें देखने मिलता है। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 41 में आपसे पूछा है, भित्ति चित्रण की आरायश पद्धति भारत में कहाँ से आई थी? इसका आंसर होगा इटली से। क्वेश्चन नंबर 42, आपको मिलान करना है, भैंसों का चितेरा कौन था? आप लोगों ने पढ़ा था परमानंद चौल। भीलों का चितेरा कौन था? तो भीलों का चितेरा गोवर्धन लाल बाबा। नीड़ का चितेरा अभी आपने पढ़ा ही है। और नागरीदास कौन थे? वो सावन सिंह थे। तो इसके अंदर आपका ऑप्शन होगा 1 3 2 4, यानी कि option B. Question number 43 है, अजंता की चित्रकारी में क्या निरूपित किया गया है? रामायण, महाभारत या जातक कथाएं। आप सभी को पता है भगवान बुद्ध की जातक कथाएं अजंता में बनी हैं। ये आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है, ये आपके syllabus से थोड़ा सा अलग यहाँ पे क्वेश्चन फिट किया गया है। क्वेश्चन नंबर 44 है, उदयपुर के किस शासक ने चितेरों की ओवेरी नामक विद्यालय स्थापित किया था? दोबारा ये क्वेश्चन आया है और इसका आंसर जगत सिंह प्रथम। क्वेश्चन नंबर 45, राजस्थानी चित्रकला का पहला वैज्ञानिक विभाजन किसने किया था? ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा चुका है। आनंद कुमार स्वामी ने राजपूत पेंटिंग्स बुक का नाम इनका पूछा था वहाँ पर आपसे। क्वेश्चन नंबर 46 है बेटा, चांदनी रात की संगोष्ठी किस चित्रकला शैली का चित्र है? तो किशनगढ़ शैली में ये चित्र बना है। क्वेश्चन नंबर 47, उनियारा शैली किस शैली की उपशैली है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी ढूंढाड़ शैली। क्वेश्चन नंबर 48 है, योगासन बसलो चित्रण व कामशास्त्र पर जो चित्र बनाए गए हैं वो किस शैली में बनाए गए हैं? तो अलवर शैली में। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 49, सुभाषणचर्यम क्या है? तो ये एक चित्रित ग्रंथ है। आप सभी को पता है कि सबसे पहला लघु चित्र जो बने थे वो सुभाषचर्यम में बने थे। क्वेश्चन नंबर 50 है, कोटा के आलनिया बांध से क्या प्राप्त हुआ है? तो भित्ति चित्र प्राप्त हुए हैं।
बेटा मैं थोड़ा सा फास्ट आपको इसलिए करा रही हूँ क्योंकि जो मैं क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आई हूँ वो 150 प्लस क्वेश्चंस हैं, तो कराने में थोड़ा टाइम लगेगा, वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए तो इस कारण से मैं थोड़ा जल्दी जल्दी एक्सप्लेन कर रही हूँ। क्वेश्चन नंबर 51 है बेटा यहाँ पर, डालू नामक चित्रकार किस शैली से संबंधित है? तो कोटा शैली से संबंध था इनका। और क्वेश्चन नंबर 52 में आपसे पूछा गया है, राजपुताने की वह प्रथम रियासत जिसने अपने राज्य में शिकार के चित्र पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया था, तो वो है ऑप्शन ए। तो क्वेश्चन नंबर 53 में आपसे पूछा गया है, राजपुताने में सर्वप्रथम प्राचीन अलंकृत गुफा कहाँ से प्राप्त हुई है? तो बांका भीलवाड़ा, ऑप्शन बी। किस पुस्तकालय में खजूर के पत्तों पर लिखी हुई पांडुलिपियों का संग्रह मिलता है? तो अनूप पुस्तकालय। क्वेश्चन नंबर 55, अजंता की गुफाएं निम्न में से किससे संबंधित हैं? तो जातक कथाओं से। क्वेश्चन रिपीट हो रहा है ये। राजस्थान में आलनिया की प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज किसने की थी? आंसर जगत नारायण। 57, राजस्थान की कौन सी शैली श्रावक प्रतिक्रमण सूची चूर्णी चित्रकला पर आधारित प्राचीन संग्रह है? तो बेटा इसका आंसर होगा मेवाड़। क्वेश्चन नंबर 58, सूची वन का सूची दो के साथ मिलान करें और नीचे दिए गए कोड से उत्तर चुनें। नाथद्वारा शैली पिछवाई होता है, आप लोगों को पता है। किशनगढ़ शैली में बनी ठनी बना है, थोड़ा सा मिसप्रिंट हो रखा है ये। और जोधपुर शैली फेमस है ढोला मारो चित्र के लिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन पहले का दूसरा, हाँ ठीक है, हम नीचे से देख लेते हैं, आ का टू, यानी कि ऑप्शन डी। ठीक है बेटा। 59, जमुनादास छोटेलाल और बक्साराम चित्रकला की निम्न में से किस शैली से संबंधित थे? ये क्वेश्चन दोबारा से आया है, अलवर शैली से संबंधित थे। सीताराम बदन सिंह और नानक राम जो चित्रकार थे उनका संबंध किससे था? तो ये थे किशनगढ़ शैली से संबंधित। क्वेश्चन नंबर 61 है बेटा यहाँ पर, गोपाल उदय हुक्मा जीवन चित्रकला की किस शैली से संबंधित थे? तो जयपुर और आमेर शैली से। पिछवाई पेंटिंग का संबंध किससे है? आप सभी को पता है, नाथ द्वारा से। क्वेश्चन नंबर 63, कोटा चित्रकारी शैली की विषय वस्तु क्या है? शिकार के दृश्य आप सभी को पता है। क्वेश्चन नंबर 64, राजस्थानी चित्रकला का प्राचीनतम केंद्र मेवाड़, ऑप्शन बी। बीकानेर के मथेरण समुदाय के संबंध में दिए गए कथनों को पढ़ना है और आंसर बताना है। इनका योगदान था, संरक्षण मिला इन लोगों को, व्यक्तिगत चित्र उकेरने के लिए ये जाने जाते थे, तो ये सारी चीज़ें सही हैं, वही क्वेश्चन रिपीट किया गया है दोबारा से। क्वेश्चन नंबर 66 है, किस चित्र शैली में मतिराम रचित 19वीं शताब्दी की हिंदी साहित्यिक रचना रसराज का चित्रण हेतु विषय के रूप में प्रयोग किया गया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए मारवाड़।
जमुनादास, छोटेलाल, बक्साराम, नंदलाल। दोबारा तीसरी बार ये क्वेश्चन आया, इसका आंसर है अलवर शैली। रुकनुद्दीन राजस्थानी चित्रकला की किस शैली से संबंधित था? तो बीकानेर शैली। रुकनुद्दीन को तो बिल्कुल याद कर लो बीकानेर में, जैसे आपने याद किया हुआ है निहाल चंद को किशनगढ़ में, साहबदीन को जयपुर में। निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार अलवर शैली की चित्रकला से संबंधित नहीं था? तो नानक राम का संबंध नहीं था अलवर शैली में। पिछवाई कहाँ पर प्रसिद्ध है? तो पिछवाई प्रसिद्ध है नाथद्वारा में, आप सभी को पता है। क्वेश्चन नंबर 71 है बेटा यहाँ आप लोगों के लिए, प्रसिद्ध चित्रकार साहबदीन चित्रकला की किस शैली से संबंधित था? तो साहबदीन का संबंध मेवाड़ से था। अच्छा, ये दो नाम है बेटा, इनमें कंफ्यूज नहीं होना। एक है साहिब दीन और दूसरा है साहिब राम। साहिब दीन का जो संबंध है वो मेवाड़ शैली से है और साहिब राम का जो संबंध है वो जयपुर शैली से है। क्वेश्चन नंबर 72 है बेटा, गीत गोविंद सार का संबंध निम्न में से चित्रकला शैली से है। कौन सी चित्रकला शैली से है? तो Mewar, option C. Question number 73 में आपसे पूछा गया है, कोटा के किस शासक के काल से शिकार का चित्रण कोटा शैली की एक प्रमुख विशेषता बन गई थी? तो वो थे उम्मेद सिंह प्रथम के समय से। क्वेश्चन नंबर 74, निहालचंद किस शैली के चित्रकार थे? तो निहालचंद का संबंध था किशनगढ़ शैली से। क्वेश्चन नंबर 75, मोहम्मद शाह और साहिब राम किस राजस्थानी चित्रकला शैली के प्रसिद्ध चित्रकार थे? तो इनका संबंध था जयपुर शैली से। मैंने अभी साहिब राम का जिक्र किया था ना जयपुर शैली में। क्वेश्चन नंबर 76, मारवाड़ शैली से निर्मित रागमाला चित्रावली 1623 में चित्रांकन हुआ और किसके समय पे हुआ, ये दोबारा से पूछा गया है आपसे, तो वीर सिंह के समय पे हुआ। क्वेश्चन नंबर 77 है, सीताराम, बदन सिंह और नानक राम चित्रकार की किस शैली से इनका संबंध था? तो इनका संबंध था किशनगढ़ शैली से। ठीक है बेटा। 78, उस्ताद कहलाने वाले चित्रकारों ने भित्ति चित्र किस नगर में बनाए? देखो बेटा, उस्ता जाति की बात आती है तो हम चले जाते हैं कहाँ? बीकानेर में। मथेरण और उस्ता, ये दोनों तरह के जो चित्रकार होते थे वो बीकानेर शैली में होते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे, गोपाल उदय हुक्मा जीवन चित्रकला की किस शैली से संबंध है? दूसरी बार आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, तो जयपुर और आमेर शैली से इनका संबंध था। क्वेश्चन नंबर 80 है, किशनगढ़ चित्रकला शैली के संरक्षक जो सावंत सिंह हैं उनकी मृत्यु कहाँ पर हुई? तो वृंदावन में उनकी मृत्यु हुई। कृष्ण के बहुत बड़े भक्त थे सावंत सिंह।
क्वेश्चन नंबर 81 है, कोटा के किस शासक के काल में, कोटा के किस शासक के काल में शिकार का चित्रण कोटा शैली का प्रतीक बन गया था? तो उमेद सिंह के समय पे। 82 सुपहासनाचरियम क्या है? तो ये एक चित्रित ग्रंथ है। अब पूछा जा रहा है आपसे राजस्थान की फड़ चित्रकारी, फड़ चित्रांकन का संबंध किससे है? तो मेवाड़ से है। 84 में आपसे पूछा गया है अजमेर लघु चित्र शैली को समृद्ध करने वाले चित्रकारों में एक स्त्री चित्रकार का नाम प्रसिद्ध है और वह स्त्री कौन है? तो उसका नाम है ऑप्शन डी साहिबा। 85 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक लोक चित्रकला का अंग नहीं है? देखो पथवारी, फड़, बनी ठनी और सांझी, तो बनी ठनी चित्र है वो लोक कला नहीं है, option C. Question number 86 है, प्रसिद्ध चित्र बनी ठनी का चित्रांकन किसने किया? तो निहालचंद ने किया। क्वेश्चन नंबर 87, किस राजपूत चित्रकला शैली में नारियों और नारियों को शिकार करते चित्रित किया गया है? तो कोटा शैली है। 88 मारवाड़ म्यूरल्स के लेखक कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर है राम अवतार अग्रवाल। 89 क्वेश्चन है आपके लिए, प्रसिद्ध चित्रशाला के गढ़ राजप्रसाद में स्थित है। चित्रशाला के गढ़ बूंदी में, पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है, बस जो लैंग्वेज थी वो चेंज थी। क्वेश्चन नंबर 90 है, नाक में पहने जाने वाली वेसरी, देखिए दोबारा से आ गया, तो वेसरी का संबंध किशनगढ़ से है। अभी हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 91 पे, चित्रकला के विकास हेतु कार्यरत संस्था टखमण 28 का संबंध किस जिले से है? तो उदयपुर से। क्वेश्चन नंबर 92, राजस्थान की वह चित्रकला शैली कौन सी थी जिसमें चित्रों पर चित्रकार के हस्ताक्षर किए जा सकते थे? तो इसका आंसर है बीकानेर शैली। 93, मेवाड़ चित्र शैली का सबसे प्राचीन चित्र दोबारा से रिपीट हो रहा है, इसका आंसर है कमलचंद। क्वेश्चन नंबर 94, बूंदी के गढ़ पैलेस में चित्रशाला का निर्माण किसने करवाया? तो इसका आंसर है महाराजा उम्मेद सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, निम्नलिखित में से कौन सी चित्रशैली पंचतंत्र चित्रांकन के लिए जानी जाती है? तो उसका आंसर हो जाएगा मारवाड़। 96 है, कमला वेलाइची महिलाएं किस चित्रकला शैली से जुड़ी हुई हैं? इसका आंसर है नाथ द्वारा। इनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो कमला वेलाइची नाथ द्वारा शैली की महिला चित्रकार हैं। नाथ द्वारा मेवाड़ रियासत के अंतर्गत आता है, आपने पढ़ा है, जिसका जिला वर्तमान में राजसमंद लगता है। यह चित्र श्रीनाथ जी मंदिर का निर्माण मेवाड़ के जो राजा हैं राज सिंह ने सोलह सौ इकहत्तर बहत्तर में करवाया था। यह मंदिर पिछवाई, पिछवाई क्या होता है? मूर्ति, मंदिर में जो मुख्य मूर्ति है उसके पीछे का पर्दा, और इस पर चित्रकारी की जाती है श्री कृष्ण की जीवन लीलाओं से संबंधित, और इसी को नाथ द्वारा कला कहते हैं। वैसे ये सारी
कर्पूरगौरं
लेकिन मैंने उसको रिपीट कर दिया है। क्वेश्चन नंबर 97 है बेटा, चोर पंसिका किस नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, चोर पंसिका किस शैली का चित्र है? तो चोर पंसिका है मेवाड़ शैली का चित्र। इसके बारे में आप थोड़ा सा पढ़ लीजिए। इस शैली में रामायण, महाभारत, रसिक प्रिया, गीत गोविंद इत्यादि ग्रंथों पर चित्र बने। मेवाड़ चित्रकला शैली पर गुर्जर तथा जैन शैली का प्रभाव रहा। चोर पंचिका में 50 श्लोक हैं, इसलिए इसे पंचशिखा कहा गया है। इसमें गुप्त प्रेम का वर्णन किया गया है, या फिर ये कहा जा सकता है छुप छुप कर चोरी चोरी से जो प्रेम करने की कथा व्यवस्था है उसको मार्मिक भाव से चित्रकार ने यहाँ पर चित्रित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन नंबर 98, पंचतंत्र चित्रांकन किस चित्रशैली की प्रमुख विशेषता है? तो मारवाड़ शैली। दोबारा आपसे ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 99, वर्षा में नाचते हुए मोर राजस्थान की किस चित्रकला शैली की विशेषता है? तो बूंदी शैली। सबसे ज़्यादा पक्षी चित्रण बूंदी शैली में हुआ है, आप लोगों को पता है। क्वेश्चन नंबर 100 है बेटा, राजस्थान की प्रथम चितेरी महिला कौन थी? तो इसका आंसर हो जाएगा पार्वती देवी। क्वेश्चन नंबर 101, चित्रांकन की उनियारा शैली को किस चित्रकला शैली की उपशैली के रूप में जाना जाता है? तो इसका आंसर होगा ढूंढाड़। क्वेश्चन नंबर 102, पिछवाई चित्रशैली का मुख्य विषय क्या है? तो कृष्ण लीला। क्वेश्चन नंबर 103, चावंड शैली के प्रसिद्ध चितेरे नसीरुद्दीन ने रागमाला का चित्रण किस शासक के संरक्षण में किया? अमर सिंह प्रथम के संरक्षण में। क्वेश्चन नंबर 104, कौन सा चित्रकार बीकानेर चित्रशैली से संबंध नहीं रखता? तो जयकिशन मथेरण, तो मथेरण तो बीकानेर शैली से है ही। अब शाह मोहम्मद, अबू हमीद और नानक राम, नानक राम ही इसमें अलग है, तो यही इसका आंसर है। नानक राम का संबंध आपने कौन सी शैली से पढ़ा था? किशनगढ़ शैली से, ये यहाँ पर दिया भी हुआ है। क्वेश्चन नंबर 105, राजस्थान की मूल शैली सबसे प्राचीन शैली के रूप में कौन सी चित्र शैली है? तो मेवाड़ शैली आप सभी को पता है। किस चित्र शैली में पीला रंग प्रधान रहा? तो बीकानेर शैली में पीला रंग प्रधान रहा। और क्यों प्रधान रहा आपको पता है, बीकानेर में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में रेत है और रेत जो है वो लगभग पीले रंग का दिखता है। क्वेश्चन नंबर 107, ढोला मारू, मुमल दे, निहाल दे व उजली जेठवा किस शैली की निजी विशेषता है? ढोला मारू से ही आप समझ जाइए कि बात जोधपुर की हो रही है।
क्वेश्चन नंबर 108, कौन सा चित्रकार भीलों का चितेरा? अब तक तो आपको बिल्कुल याद हो गया होगा इसका आंसर, गोवर्धन लाल बाबा, क्योंकि ये दूसरी बार पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 109, चित्रकला की राजस्थानी शैली का उद्गम कहाँ से है? तो अपभ्रंश शैली के बाद राजस्थानी शैली का उद्गम हुआ। ये नया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 110, आदमकद चित्र दोबारा आपसे क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो कहाँ से संबंध रखते हैं? जयपुर शैली से। क्वेश्चन नंबर 111, योगासन किस शैली का प्रमुख विषय है? तो अलवर शैली का प्रमुख विषय है, पूछा गया था इससे पहले। डालू नामक चित्रकार किस शैली से संबंध रखता है? कोटा शैली से संबंध रखता है। क्वेश्चन नंबर 113, सुमेलित करना है आपको, मेवाड़ शैली में कैसी आंखें थी? जोधपुर में, किशनगढ़ में और कोटा में। तो मृग के समान आंखें थी कहाँ पर? किशनगढ़ शैली में। यानी कि आ, इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं, चौथा, तीसरा, दूसरा और पहला, यानी कि पहला ऑप्शन है। मेवाड़ शैली में जो है वो मीनाकृति आंखें हैं, जोधपुर में बादाम के जैसी, किशनगढ़ में कमल और खंजन सी आंखें और मृग के समान आंखें यहाँ पर दिखाई गई हैं कोटा शैली में। तो 113 का जो आंसर है वो है ऑप्शन ए। पिछवाई चित्रांकन की विषय वस्तु क्या है? तो श्री कृष्ण से संबंधित लीलाएं, और श्री कृष्ण की लीलाएं किसमें देखने मिलती हैं? रासलीला में, तो ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 115, बूंदी के गढ़ पैलेस में चित्रशाला का निर्माण किसने कराया? तो महाराजा राजा उम्मेद सिंह ने। क्वेश्चन नंबर 116, बनी ठनी पेंटिंग किससे संबंधित है? तो किशनगढ़ से। मेवाड़ चित्रशैली का प्राचीन चित्रित ग्रंथ आपको पता है, सावक पदिक कमना सूत्र चुन्नी। क्वेश्चन नंबर 118, रुकनुद्दीन, शाहदीन, रशीद और कासिम किस चित्रकला शैली से संबंधित थे? तो बात रुकनुद्दीन की हो रही है तो बीकानेर आ जाएगा। 119, कांगड़ा व ब्रज शैलियों से प्रभावित चित्रशैली कौन सी थी? तो किशनगढ़ शैली। निहाल चंद किसका दरबारी चित्रकार था? आपको पता होगा, ऑप्शन ए चावंत सावंत सिंह। क्वेश्चन नंबर 121 है यहाँ पर आप लोगों के लिए, मेवाड़ चित्रकला शैली से संबंधित रचना है, तो इसका आंसर हो जाएगा गीत गोविंद। पशु पक्षियों को महत्व देने वाली शैली बूंदी। निहाल चंद्र किस शैली का चित्रकार था? किशनगढ़। चावंड शैली की चित्रकला किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई? तो महाराणा प्रताप के समय पे। चावंड का संबंध बेटा मेवाड़ शैली से है, ठीक है। मेवाड़ की राजधानी थी चावंड कुछ दिनों के लिए, जब महाराणा प्रताप ने मेवाड़ को छोड़ दिया था।
तो उन्होंने चावंड को ही अपनी राजधानी बनाया, वहीं पर उन्होंने राज किया। क्वेश्चन नंबर 125, महामारू शैली का प्रचलन किसके शासनकाल में हुआ? तो ये गुर्जर प्रतिहार शैली है बेटा, ये हमारा syllabus से थोड़ा सा हटके प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर 126, जयपुर चित्रकला शैली का स्वर्ण काल किस शासक के काल को माना जाता है? तो सवाई प्रताप सिंह के समय को। 127, मारवाड़ शैली में निर्मित रागमाला चित्रावली 1623 का चित्रांकन किसने कराया? वीर जी ने कराया। तीसरी बार ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। दुगारी चित्र शैली का संबंध कहाँ से है? तो बूंदी शैली, ये एक नया क्वेश्चन है बूंदी शैली के संबंध में। 119, प्रसिद्ध चित्राकृति ढोला मारू, तो जोधपुर शैली आपको याद हो गया होगा अब तक। तो चित्रकला शैली बनी ठनी किससे संबंधित है? तो बनी ठनी का संबंध है यहाँ पे देखो सतवंत प्रसाद तो नहीं हो सकता, मृगावती शिव पार्वती यानी कि बी नागरीदास से इसका संबंध है। क्वेश्चन नंबर 131 है, वर्ष 1628 ईस्वी में मेवाड़ में रागमाला चित्रांकन को किसने चित्रित किया था? तो इसका आंसर है नसीरुद्दीन ने। क्वेश्चन नंबर 132, प्रतिक्रमण चूर्णी ग्रंथ किस चित्र शैली से संबंधित रखता है? तो ये रखता है मेवाड़ शैली से। 133 क्वेश्चन में आपको मिलान करना है कि किसका संबंध किससे है। तो साहिब राय और मोहम्मद शाह जयपुर से संबंधित हैं, आपको पता है। सीधा सीधा आंसर देख लेते हैं, ठीक है। 3 1 2 4, पहले का 3 यानी कि तिजारा का संबंध है नंदराम और जमुनादास से, अलवर का संबंध है बलदेव और गुलाम अली से, जयपुर का संबंध है साहिब राम और मोहम्मद शाह से, और किशनगढ़ का संबंध है मूलराज और भीखचंद से। ये थोड़ा डीप क्वेश्चन है, लगभग इतने डीप क्वेश्चन की उम्मीद नहीं है। क्वेश्चन नंबर 134, मारवाड़ चित्रकला शैली के प्रसिद्ध चित्रकारों में कौन नहीं है? तो इसका आंसर आ जाएगा गंगाराम। क्वेश्चन नंबर 135, 18वीं शताब्दी में जयपुर का प्रख्यात पोर्ट्रेट चित्रकार कौन था? तो साहिब राम। साहिब राम का संबंध बेटा जयपुर से है, याद रख लीजिए आप। क्वेश्चन नंबर 136, राजस्थानी चित्रकला की जन्मभूमि मेवाड़, ठीक है। 137, निम्न सभी शैलियां ढूंढाड़ चित्रकला स्कूल के अंतर्गत आती हैं सिवाय, यानी कि जो इसमें ढूंढाड़ वाली है उनको छोड़ के अलग बताना है। तो बूंदी जो है वो हाड़ौती शैली में आती है, बाकी सारी आमेर, जयपुर, उनियारा ढूंढाड़ में आती है। क्वेश्चन नंबर 138, चित्रकला के संदर्भ में निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? शालिग्राम, बक्साराम, नंदराम अलवर शैली से हैं, बिल्कुल सही। आला गीला पद्धति का सर्वप्रथम प्रारंभ आमेर में हुआ। रघुनाथ डालो गोविंदराम कोटा शैली से है। चोखे लाल महल का संबंध बीकानेर, बीकानेर से है। तो यही जो बात है वो गलत है। 139, निम्नलिखित में से कौन सी चित्रशैली पंचतंत्र चित्रांकन के लिए जानी जाती है? देखो तीसरी बार आया है मारवाड़।
140 निम्न में से कौन सा चित्रकार बीकानेर चित्र शैली से संबंधित नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा option C Manohar. Question number 141, चित्रकला की किस शैली में पक्षी एवं जानवरों का महत्वपूर्ण स्थान है? तो बूंदी। प्रसिद्ध बनी ठनी का चित्रकार निहालचंद। 143, बूंदी राजमहलों में निर्मित चित्रशाला किस शासक की देन है? तो महाराव उम्मेद सिंह की। 144, कथन आ राजस्थानी चित्रशैलियों की विषय वस्तु मुख्यतः धार्मिक है, बिल्कुल सही है। कारण बा, राजस्थान का समाज धार्मिकता की भावना से ओतप्रोत है। अब बताना है इसमें से कौन सा सही है और कौन सा गलत है। और बा दोनों सही है, बा सही है, आ गलत है, दोनों सही है, परंतु बा आ की ठीक से व्याख्या नहीं करता। आ और बा दोनों सही है किंतु ब आ की ठीक व्याख्या नहीं करता। तो इसके अंदर सबसे सही बात है कि ये दोनों सही हैं और दोनों ठीक ठीक व्याख्या भी कर रहे हैं, यानी ऑप्शन सी। 145, निम्नलिखित में से कौन सा कथन राजस्थानी की चित्रकला शैली से संबंधित है? पहला, राजस्थानी चित्रकारी के रूप में चित्रकला की प्राकृत शैली विकसित हुई। दूसरा, कृष्ण लीला, नायिका भेद और रागमाला राजस्थानी चित्रों से जुड़े हैं। तो इसका आंसर है 1 और 2 दोनों बात बिल्कुल सही है। 146, नारायण चतुर्भुज घासीराम राजस्थान की निम्नलिखित में से किस चित्रकला शैली से संबंधित है? तो इनका आंसर है नाथ द्वारा। घासीराम का नाम याद रख लेना, नाथ द्वारा में अगर घासीराम आता है तो ठीक है, नाथ द्वारा शैली का चित्रकार हो जाता है। Question number forty seven, one forty seven, Mona Lisa of India painting का संबंध किससे है? तो बनी ठनी को बोला जाता है। 148, जहांगीर ने बूंदी के किस शासक को चित्रकला प्रेम के कारण सर बुलंद राय की उपाधि दी थी? तो राव रतन सिंह को। इनका संबंध बूंदी शैली से है। क्वेश्चन नंबर 149, राज्य की फड़ पेंटिंग के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? दोबारा आया है शाहपुरा। बुझे हुए रंगों का प्रयोग व पारदर्शी ओढ़नियों का चित्रांकन किस शैली में हुआ था? तो ऑप्शन बी नागौर शैली। बुझे हुए रंगों से अगर पूछा जाए या बुजुर्गों का चित्रण पूछा जाए या चेहरों पर झुर्रियाँ कहाँ पर चित्रकार ने फेस पर बनाई हैं, तो वो सारी चीज़ें नागौर शैली से संबंध रखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, मोहम्मद शाह और साहिब राम किस राजस्थानी चित्रकला शैली के प्रसिद्ध चित्रकार थे? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए जयपुर, क्योंकि साहिब राम का जिक्र आया है, घासी राम का जिक्र आया तो नाथ द्वारा शैली से। 152 क्वेश्चन क्लियर हो गया आपका। 153 क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है। पहला, मारवाड़ चित्रकला विद्यालय मुगल शैली के प्रभाव में था। दूसरा, बीकानेर चित्रकला विद्यालय मुगल शैली के प्रभाव में नहीं था, तो बस यही बात गलत है। कोटा विद्यालय में बाघ के शिकार का विषय बहुत लोकप्रिय था। तो इसका आंसर है एक और दो, यानी कि मारवाड़ जिसके अंदर की बीकानेर शैली आ जाती है, तो ये दोनों ही मुगल प्रभाव के अधीन थे। 154 निम्नलिखित चित्रकारों को उनकी उपशैलियों से मिलाना है। तो ये वाला क्वेश्चन दोबारा आ गया है, ठीक है, आप लोगों को पता है जयपुर साहिबराम, और आप लोग आंसर से ही मिला लेना, ठीक है। 155 किसके दरबार में निहालचंद आधिकारिक दरबारी चित्रकार के रूप में कार्यरत थे? आपको पता है सावंत सिंह के समय पर थे। तो निम्नलिखित में से किस विद्वान ने राजपूत पेंटिंग पुस्तक लिखी? आपको पता है आनंद कुमार स्वामी ने लिखी, ऑप्शन सी। चित्रकला शैली बनी ठनी का संबंध किससे है? आपको पता है नागरीदास से है। मारवाड़ शैली में निम्नित रागमाला चित्रावली आपको पता है वीर जी ने बनाई थी। चावंड शैली की चित्रकला किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई? आप लोग को ये भी पता है कि महाराणा प्रताप के समय भी हुई थी, अभी मैंने इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया था। निम्नलिखित में से कौन सी चित्रकला शैली राजस्थान से संबंधित नहीं है? तो कांगड़ा, देखो शेखावटी भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है, हाड़ौती में बूंदी और कोटा जैसी शैलियाँ हैं जहाँ पर शिकार दृश्य बने हैं, और मारवाड़ में आप बीकानेर वगैरह सब पढ़ते ही हैं। तो कांगड़ा शैली का संबंध पहाड़ी कला से है। तो 161 क्वेश्चन है बेटा आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से कौन सा शासक या चित्रकला सही सुमेलित नहीं है? अनूप सिंह बीकानेर, राज सिंह प्रथम नाथ द्वारा, सावंत सिंह किशनगढ़ और विजय सिंह देवगढ़। तो विजय सिंह देवगढ़ इसमें सही नहीं है। 162 कमला इलायची आप लोगों ने पढ़ा है, नाथ द्वारा से इनका संबंध है। नारियों द्वारा शिकार आप लोगों को पता है कोटा शैली में हुआ है। राजपूत पेंटिंग शीर्षक 1916 में आनंद कुमार स्वामी ने ही ये पुस्तक लिखी है, आपको बहुत अच्छे से याद है। राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहला वर्गीकरण आनंद कुमार स्वामी ने ही दिया था अपनी पुस्तक राजपूत पेंटिंग्स में। चावंड चित्रकला जो विकसित हुई थी वो मेवाड़ में हुई थी, मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। जयपुर राज्य के कारखाने का नाम जहाँ कलाकार चित्र और लघु चित्र बनाते थे उसको सूरत खाना बोलते हैं, ये क्वेश्चन भी हम पहले पढ़ चुके हैं। अटपटी पगड़ी चित्रकला की किस शैली से संबंध है? तो ये मेवाड़ शैली पर बेस एक नया प्रश्न है। बनी ठनी चित्र किशनगढ़ शैली का है, आपको पता है, और इसके चित्रकार का नाम निहाल चंद है, ये भी आपको पता है। तो बेटा ये थे आपके राजस्थानी शैली पर 170 क्वेश्चंस, और मुझे पूरा यकीन है कि एक भी क्वेश्चन राजस्थानी शैली में इन क्वेश्चन से बाहर आपसे नहीं पूछा जाएगा। अगर आप इन क्वेश्चंस को याद कर लेते हैं तो आपका राजस्थानी शैली वाला टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। आशा करती हूँ बेटा ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, आप अच्छे से अपनी तैयारी करेंगे। और इसके बाद बेटा मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करने वाली हूँ आपका पहाड़ी कला पर। MCQ क्वेश्चन होंगे, लगभग सभी क्वेश्चंस को मैं उसमें इंक्लूड करूँगी। तो बेटा अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेटा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। CUET का जो क्वेश्चन पेपर है उसको भी सॉल्व करके मैं जल्दी से आपको प्रोवाइड कराऊंगी। और इसके अलावा आपके इलेवेंथ ट्वेल्थ के पूरे syllabus को मैं अपने इस चैनल पर दोबारा से अपलोड करूंगी। इसके अलावा आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, आपके मॉडल टेस्ट पेपर और आपके क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करके मैं इस चैनल पर अपलोड करती रहूँगी।